Today our topic is chapter eleven, that is constructions. Construction में हम इलेवन पॉइंट वन में जो एक टॉपिक हमारे सिलेबस में है that is the division of line segment, वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। Now we have to proceed for exercise eleven point two. Eleven point two में हमारा टॉपिक क्या है? Our topic is construction of tangent to a circle from a point outside to it और एक्सटर्नल पॉइंट आप बोल सकते हो। तो ये हमें आज यहाँ पे डिस्कस करना है। So we will discuss about the construction of tangent to a circle from a point outside it. Circle के बाहर कोई पॉइंट होना चाहिए और एक्सटर्नल पॉइंट बोल सकते हो आप उसको। तो ये हमें आज करना है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक क्वेश्चन फॉर श्योर होगा एग्जाम में। तो let we are given with a circle with centre O and point P outside the circle, ये हमने ले लिया। फिर जो स्टेप्स हैं वो मैंने लिख दिए ऑलरेडी। पहले हम कंस्ट्रक्ट करेंगे फिर इन स्टेप्स को दोबारा से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कंस्ट्रक्शन से। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक सर्कल लेना है जिसका सेंटर क्या दिया है, ओ सेंटर दिया है। तो ये मैंने एक सर्कल ड्रॉ कर दिया। यहाँ पे ये जो सेंटर हमारा गिवन है ये हमारे पास क्या है, ओ is the centre. ये हमारा सबसे फर्स्ट पॉइंट बना, तो इसको नेम दे देते हैं यहाँ पे ओ। हमारा फर्स्ट पॉइंट हो गया। सेकेंड पॉइंट हमें क्या करना होता है, we have to join, एक कोई पॉइंट लेना है बाहर, आपकी मर्जी है। यहाँ पे हम कुछ भी ले रहे हैं क्योंकि हमारे पास कोई मेजरमेंट नहीं गिवन। क्वेश्चन में आपके पास आएगा कि वो पॉइंट कितना दूर होना चाहिए। सपोज ये पॉइंट मेरे पास यहाँ पे गिवन है, ये पी पॉइंट मेरा गिवन है, मैंने इसको नेम दे दिया पी, ठीक है। फिर क्या बोला है, पी से ओ को ज्वाइन करना है, ये हमारा सेकेंड स्टेप बनेगा। तो हमने पी पॉइंट से ओ पॉइंट को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। ध्यान से देखना है। सबसे पहले एक सर्कल लिया, जो बाहर पॉइंट पी गिवन था उससे उसके सेंटर को ज्वाइन किया। Next step is to draw the perpendicular bisector of P O. Perpendicular bisector आपको याद हो तो हमें कैसे करना था, पी ओ का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है तो उससे हाफ से थोड़ा सा ज्यादा ओपन करना है कंपास, ऊपर की तरफ एक आर्क लगानी है और नीचे की तरफ एक आर्क लगानी है, सेम जो कंपास ओपन रखा है उसी से। तो यहाँ हमने आर्क लगा दी, ये ऊपर नीचे आर्क हो गई। सेम कॉम्पस की मेजरमेंट रखी है P पे और जो आर्क हमारी थी पहले वाली उनको कट कर देना है। ऐसे ही यहाँ से ऊपर की तरफ जाएंगे और ये यहाँ पे कट कर देंगे। हमारी हो गई दोनों पॉइंट्स कट। अब क्या करना है, दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देना है जहाँ पे कट हो रहे हैं। तो इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन किया, ये हमारे दोनों पॉइंट्स हो गए ज्वाइन। तो हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आ गया। ये जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है इसको मैं नेम दे देती हूँ यहाँ पे एम। ये हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, ये वाला जो पॉइंट है इसको मार्क कर लेते हैं।
नाउ इसके बाद हमारा क्या स्टेप बनता है, जो हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आया एम, आपको दिख रहा है कर्सर मूव होता हुआ, तो ये जो एम पॉइंट है इससे एक सर्कल ड्रॉ करना है। रेडियस कितनी लेनी है, चाहे तो पी एम जितनी लो चाहे एम ओ जितनी लो। तो यहाँ पे मैंने रखा कंपास के टिप एम पॉइंट पे और ये आपको चेक करना है ओ पॉइंट जितना मैंने इसकी पेंसिल को मूव किया। ये हमारी रेडियस हो गई। यहाँ पे मैंने फिक्स कर लिया अपने कंपास को। अब हमें क्या करना है, एक सर्कल ड्रॉ कर देना है। सर्कल ड्रॉ किया मैंने तो आप देखोगे सर्कल आपका पी पॉइंट से पास हो रहा है। अगर आपका सर्कल पी पॉइंट से पास हुआ है तो it means आपने सही मेजरमेंट ली है, अदरवाइज आपकी मेजरमेंट गलत है। हो गए यहाँ पे पॉइंट, सर्कल बना दिया मैंने ब्लू कलर से। फिर ये जो दो पॉइंट आए हैं जहाँ पे कट हुआ है, ये है हमारे क्यू पॉइंट और यहाँ से हमारा आर पॉइंट। ठीक है, अब बस पी से क्यू और आर को ज्वाइन करना है, वो हमारी क्या हो जाएंगी, टेंजेंट्स हो जाएंगी। तो P से मैंने Q को ज्वाइन किया, this is the first tangent. P से R को ज्वाइन किया, this is the second tangent. देखो कितनी नीट एंड क्लीन फिगर है, आपको ऐसे ही बनाना है, बिल्कुल नीट होनी चाहिए, अलग अलग दिखना चाहिए। मैं मानती हूँ आप लोगों के पास कलर्स नहीं है, बट आप क्या कर सकते हो, जो आपका गिवन सर्कल है उसको थोड़ा थोड़ा लाइट ड्रॉ कर सकते हो या फिर हल्के हल्के डॉटेड कर सकते हो, कहीं कहीं पे डॉट दिखा दिया ऐसे ऐसे करके, तो ये हमारा हो जाएगा कि ये सर्कल गिवन है। या फिर आप क्या कर सकते हो, ये जो मैंने ब्लू से किया है इसको आप डॉटेड से ले सकते हो हल्का हल्का, तो आपका डिफरेंस क्लियर हो जाएगा कि हमारी कौन सी फिगर हमें बनानी है और कौन सी गिवन है। जो आपकी टेंजेंट है पी क्यू और पी आर, अगर आपके पास एग्जाम में टाइम है और आपके पास कलर पेन पेंसिल कुछ है तो पी क्यू और पी आर को आप थोड़ा सा डार्क कर दो। अगर आपके पास कलर्स नहीं है तो आप पी क्यू को पेंसिल से डार्क करो कि पूरी फिगर से अलग दिखे पी क्यू और पी आर को, क्योंकि ये टेंजेंट है जो हमें बनानी थी। ये तो हो गई हमारी फिगर। अब ये जैसे जैसे हमने बनाया है इसके स्टेप्स लिखते हैं और जस्टिफिकेशन देखते हैं। अब let's start with the step. First step हमारा क्या था, join P O, draw perpendicular bisector of P O, let M equals to mid point of P O. Draw हो गया सारा। सेकेंड हमारा क्या स्टेप था, जो एम है उसको सेंटर लेते हुए एक सर्कल ड्रॉ करना है। सर्कल जो है वो गिवन सर्कल को क्यू और आर पे कट करेगा, ज्वाइन करना है पी क्यू और पी आर को। तो ये देखो ऐसी ही फिगर थी हमारे पास, ये हमारा पी क्यू पी आर, ये टेंजेंट आ गई, ये हमारी रिक्वायर्ड टेंजेंट्स हैं। फिर आता है जस्टिफिकेशन। जस्टिफिकेशन में हमें दिखाना है कि ये हमारी टेंजेंट है। कैसे दिखाएंगे, हमारे पास एक थ्योरम है कि अगर ये लाइन जो सर्कल को टच कर रही है और रेडियस हमारे पास परपेंडिकुलर आए तो it means ये टेंजेंट बनेगी हमारे पास, ऐसे कुछ हमें पता है। तो यहाँ से देखो, सबसे पहले मैं बात कर रही हूँ सेकंड सर्कल की।
P Q O is an angle in the semi circle of the second circle. ये हमारा सर्कल है, इसमें ये वाले एंगल की मैं बात कर रही हूँ, तो ये इसी के सेमी सर्कल पार्ट में है, तो ये एंगल कितना होगा नाइन्टी। सिमिलरली ये भी नाइन्टी हो जाएगा, ठीक है। ये एंगल नाइन्टी है, पी क्यू एक लाइन है, ओ क्यू रेडियस है, तो पी क्यू को क्या होना पड़ेगा, P Q must be a tangent of the circle one. तो यही हमने लिखा, since O Q is the radius to the circle one, so P Q has to be a tangent of the circle. Similarly P R should be the tangent of the circle. सिर्फ जस्टिफिकेशन में थ्योरम का यूज है। सेकेंड सर्कल मैं लिख देती हूँ जो ब्लू कलर से हमने किया था फिगर में, ठीक है, यहाँ से, और ये आ जाएगा हमारा circle one of circle one, ठीक है। ये सर्कल वन है हो गया हमारा, ये सर्कल टू है हमारा। आप भी ऐसे नेमिंग लिख सकते हो ताकि आपको बार बार ये कंफ्यूजन ना हो कि कौन सा सर्कल हमारे पास गिवन है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इजी, एक क्वेश्चन फॉर श्योर आएगा। Now let's move to exercise eleven point two, जो इसी के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है वो करते हैं। The first question is draw a circle of radius six centimetre. तो सिक्स सेंटीमीटर आपको पहले मेजरमेंट लेनी है और उस रेडियस से सर्कल ड्रॉ करना है। From a point ten centimetre away from its centre, centre से टेन सेंटीमीटर दूर है। Construct the pair of tangent to the circle and measure their length. सबसे पहले फिगर बनाते हैं, फिर स्टेप्स लिखते हैं, फिर मेजर करते हैं। So the first thing is हमें क्या लेना है, सर्कल कितना होना चाहिए, सिक्स सेंटीमीटर रेडियस का। तो मैं अपना कंपास मेजर करती हूँ सिक्स सेंटीमीटर, ये मैंने जीरो पॉइंट पे रखा और इधर से चलना है सिक्स सेंटीमीटर, ये यहाँ तक बना सिक्स सेंटीमीटर। मैंने अपना कंपास फिक्स कर लिया, ठीक है। अब बनाते हैं एक सर्कल ड्रॉ करते हैं। ये मैंने सेंटर पॉइंट लिया और यहाँ से ये मैंने नीचे ही चला गया थोड़ा ज़्यादा, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। तो यहाँ से ये मेरा सर्कल ड्रॉ हो गया। देखो तुम, I don't think so मेरा दूसरा सर्कल आपको फिगर में दिखाई देगा, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, एग्जैक्टली इसका हाफ ले लेती हूँ ताकि वो भी मेजरमेंट हाफ रहेगी तो फिर वहां पे दिक्कत नहीं होगी आपको ड्रॉ करने में, आपकी नोटबुक में बहुत इजीली ड्रॉ हो जाएगा। इसलिए मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे हाफ ले रही हूँ इसका। तो ये मैंने छोटा ले लिया सर्कल, ठीक है, अप्रोक्सीमेट मैंने हाफ ले लिया ताकि हमें दिखने में कोई प्रॉब्लम ना रहे। तो ये हमारा आ गया सर्कल, ठीक है। फिर बोला टेन सेंटीमीटर अवे, तो टेन सेंटीमीटर अवे आप कैसे मेजर करोगे, स्केल का जो सेंटर है ये आ गया हमारा सर्कल का सेंटर टेन, और ये हमारा हो गया टेन सेंटीमीटर। तो ये भी अप्रॉक्सीमेट यहाँ पे आएगा, मेरा सर्कल इधर ड्रॉ नहीं हो पाएगा तो मैं कुछ कम ले लेती हूँ, अप्रॉक्सीमेट मैं पॉइंट यहाँ पे ले लेती हूँ। ठीक है, तो ये मेरे हो गई सेंटर से लाइन मैंने ड्रॉ कर दी। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है हमारा, perpendicular bisector of the line. अब वो आपकी मर्जी है, आप कैसे ड्रॉ करते हो, आप सभी को स्टेप्स आते हैं। इसके हाफ से ज़्यादा ओपन करना है, ये हो गया हाफ से ज़्यादा, थोड़ा सा ऊपर की तरफ कट, ऐसे ही नीचे की तरफ कट। अब आ जाते हैं दूसरे पॉइंट पे, यहाँ पे भी इस आर्क को कट कर देना है और ऐसे ही गए ऊपर की तरफ, तो यहाँ से जाते हुए ये आर्क हो गया, यहाँ से कट हो गई दोनों आर्क्स कट। अब इन दोनों को ज्वाइन करना है, तो ये हमने ज्वाइन कर दिया यहाँ पे, ये हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आ गया। कोइंसिडेंटली ये बिल्कुल सेंटर में ही है जहाँ सर्कल कट हो रहा है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, उससे आपको बॉदर नहीं करना कि कहाँ कट हो रहा है कैसे आ रहा है। ठीक है, अब नेक्स्ट टारगेट हमारा क्या है, कोई डिफरेंट कलर लेते हैं। नेक्स्ट टारगेट हमारा है जो ये हमारा सेंटर पॉइंट आया, ये वाला जो भी सेंटर पॉइंट है हमारा, इस पे हमें क्या रखना है, कॉम्पास रखना है। ठीक है, और मेजरमेंट कैसे लेनी है, ये जो सेंटर था इस पॉइंट तक, दोनों पॉइंट बन गए। यहाँ से अब हमें क्या कर देना है, सर्कल ड्रॉ कर देना है। ये मैं रेड कलर से सर्कल ड्रॉ कर रही हूँ, देखो दूसरे पॉइंट से पास हुआ है सर्कल बिल्कुल, तो it means मेरी करेक्शन है, वो करेक्शन कंस्ट्रक्शन बिल्कुल ठीक है। ठीक है, दोबारा से ड्रॉ कर लेते हैं। ये हो गया यहाँ पे कंप्लीट। तो देखो ये हो गया, ये जो ऊपर पॉइंट आया है इनको जस्ट ज्वाइन करना है, तो मैं इन पॉइंट्स को ज्वाइन कर देती हूँ। तो ये आर से मेरा क्या बन गया, रेड कलर से कंस्ट्रक्शन। ठीक है, नेमिंग दे दें अब इसको। ये मैंने पी पॉइंट लिया, this is my P point, ये मेरा Q point, this is R point, O centre, M is the point of intersection. देखो नीट एंड क्लीन फिगर आई है बिल्कुल, ऐसे ही नीट एंड क्लीन आपको बनानी है। फिर आ जाते हैं इनकी मेजरमेंट की बात। तो मेजर अगर हम करेंगे तो देखो यहाँ पे मैंने एग्जैक्ट मेजरमेंट नहीं ली है, तो इसलिए मेरी मेजरमेंट में डिफरेंस आएगा, अदरवाइज आप ऐसे करके मेजर कर सकते हो यहाँ पे। ठीक है, तो अप्रोक्सीमेट ये जो मेजरमेंट आएगी this will be eight centimetres. ये मैं आपको बता रही हूँ ताकि आप चेक कर सको। तो आप चलते हैं स्टेप्स की तरफ। अब लिखते हैं स्टेप्स। अब सबसे पहला स्टेप क्या था, ज्वाइन करना है, एक सर्कल लेना है। तो मैंने लिखा यहाँ पे स्टेप्स सबसे पहले स्टेप आया मेरा draw a circle of radius six centimetre, of radius six centimetre हो गया फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट क्या था, पी पॉइंट लेना है, draw point P ten centimetre away from centre. ठीक है, circle of radius six and centre लिख देते हैं, यहाँ पे हमने क्या नेम दिया है, ओ, फ्रॉम सेंटर ओ। हो गए दोनों पॉइंट। थर्ड पॉइंट क्या था हमारा, ज्वाइन करना है पी ओ को and draw perpendicular bisector of P O, let M equals to mid point of P O. ठीक है, हो गया यहाँ तक हमारे पास। नेक्स्ट हमें क्या करना था, taking M as centre, M हमने सेंटर लिया था, M as centre, draw a circle of radius किसके इक्वल, एम ओ या पी एम कोई भी ले सकते हो आप। हो गया। नेक्स्ट हमें क्या था, ये जो इंटरसेक्ट कर रहा है इसको नेम दे देते हैं, let it intersects, it का मतलब जो सर्कल ड्रॉ किया है, intersects given circle at Q and R. Next आया join P Q and P R. हो गया स्टेप्स हमारा। लास्ट में क्या लिखेंगे, thus P Q P R are the required tangents, ये हमारी रिक्वायर्ड टेंजेंट्स हो गई। ठीक है, क्लियर यहाँ तक। फिर आ जाती है बात जस्टिफिकेशन की। तो जस्टिफिकेशन में जैसे हमने पहले वाले क्वेश्चन में किया था वैसे ही आपको करना है। जस्टिफिकेशन के साथ एक चीज और इसमें रह गई, एंड मेजरमेंट क्या हुई, P Q equals to P R equals to eight centimetre. ये आपको इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान से करना है। मेजरमेंट में अगर आंसर एट है और आपका एट पॉइंट वन भी आ रहा है तो आपको एट पॉइंट वन ही लिखना है क्वेश्चन में, क्योंकि एग्जाम में ये प्रॉपरली स्केल से चेक होता है। तो वहां पे इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपका एक दो सेंटीमीटर कम है कि ज्यादा, इस पे डिपेंड करता है कि आपने प्रॉपर स्टेप्स के साथ किया है कि नहीं। ठीक है, अब जस्टिफिकेशन अगेन वैसे ही है जैसे हमने पहले किया था, बिल्कुल एग्जैक्ट सेम। सपोज ये एक सर्कल, ये हमारा सेकंड वाला सर्कल, ये हमारी ऐसे कुछ लाइन थी और यहाँ से सपोज ये एम हो गया, तो ये हमारा जो पॉइंट बना this is O P Q R, ये हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर था। ठीक है, तो हमें क्या करना है, हमें फिर से वही करना है, Q से O को ज्वाइन किया, O से R को, ये एंगल नाइन्टी, ये भी नाइन्टी, वही सारी चीजें लिखनी है जैसे हमने इससे पहले क्वेश्चन में किया था। तो यहाँ पे लिखा सबसे पहले join O Q O R, angle P O Q is an angle in second circle second semi circle, ठीक है, ये सेकेंड सर्कल में लिख देते हैं, उसके सेमी सर्कल में ये चीज लिख सकते हैं, angle in semi circle of semi circle of second circle, ठीक है, ये सेकेंड सर्कल है, ये फर्स्ट सर्कल है, and angle in semi circle equals to semi circle equals to ninety degree, therefore angle P Q O equals to ninety degree, this implies O Q perpendicular to P Q. हो गया हमारे पास। Also O Q equals to radius of circle one, radius of circle one, this implies P Q has to be a tangent, ठीक है, since tangent is perpendicular हो गया। Similarly P R is a tangent to given circle. यही जस्टिफिकेशन हुई, यही हमें प्रूव करना था, तो लास्ट में आप लिख सकते हो हेंस जस्टिफाइड, या फिर आप ऐसे भी छोड़ सकते हो। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन कंप्लीट होता है, बिल्कुल प्रॉपर स्टेप्स के साथ, जस्टिफिकेशन के साथ और मेजरमेंट के साथ। Now let's move to third question. Question number three is construct a tangent to a circle of radius four centimetre. ठीक है, कोई भी सर्कल है जिसकी रेडियस फोर सेंटीमीटर है, फ्रॉम अ पॉइंट, कहाँ से, on concentric circle of radius six centimetre. कोई भी एक पॉइंट दूसरे सर्कल पे बट जो कि कंसेंट्रिक है और रेडियस क्या है जिसकी सिक्स है, and measure its length, also verify the measurement by actual calculation. तो आपको एक्चुअल कैलकुलेशन से भी मेजर करना है। तो चलो सबसे पहले फिगर ड्रॉ करते हैं, फिर स्टेप्स लिखेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, हमें ड्रॉ करना है four centimetre circle, radius four centimetre है, तो मैं मेजर कर लेती हूँ पहले फोर सेंटीमीटर, यहाँ से मेजर हुआ फोर सेंटीमीटर, मैंने फिक्स कर लिया कंपास। अब ड्रॉ करते हैं, चलो ये इधर ऐसे सेंटर में ड्रॉ कर लेती हूँ। तो यहाँ से हमारा थोड़ा सा ऊपर ड्रॉ करते हैं, ये हमारा हो गया फोर सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ। ठीक है, यही बोला है। उसके बाद क्या बोला है, concentric circle of radius six centimetre. तो अब इसको फिर मेजर करना है, सिक्स सेंटीमीटर लेते हैं, ये मैं दूसरा कलर लेती हूँ, यहाँ इसको फिक्स किया, ये हो गया हमारे पास सिक्स सेंटीमीटर रेडियस का सर्कल।
This is six centimetre radius, आपको दिख ही रहा है, मेजर करना है अच्छे से। अब उसी सेंटर पे जाना है। अब यहाँ से ड्रॉ कर देते हैं सिक्स सेंटीमीटर का सर्कल। ड्रॉ हो गया हमारे पास, यही बोला था। सेकंड, फिर उसके बाद हमारे पास क्या बोला है, from a point on the concentric circle. अब इस पे कोई भी एक पी क्यू पी पॉइंट लेना है तो आप कहीं पे भी ले लो। सपोज मैं यहाँ पे ही ले लेती हूँ, विजिबिलिटी इजी रहेगी। तो ये जो पॉइंट है हमारा, ये हमारा पी पॉइंट हो गया, ये वाला, ठीक है। थोड़ा सा ज़्यादा डार्क मैंने इसलिए किया था कि आप लोगों को विजिबिलिटी इजी रहे। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, आप ये सोचो ही मत पी सर्कल पे लाई कर रहे हैं, हमें तो पी पॉइंट चाहिए था। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होता है, we have to join the line. हमें बस ज्वाइन करनी है लाइन, तो हमें यहाँ से लाइन ज्वाइन की। उसके बाद हमें क्या करना होता है, उसके हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर नीचे आर्क कट करनी है। ये हाफ से थोड़ा ज़्यादा हो गया, ठीक है। ऐसे आर्क ड्रॉ कर लो, तो ये हमारी आर्क ड्रॉ हो गई ऊपर की तरफ और ऐसे ही नीचे की तरफ। कंसेंट्रिक सर्कल थे तो थोड़ा सा आपको फिगर्स ऐसे ही लगेंगे, बट कंफ्यूज नहीं होना है, फिगर आपकी नीट बनेगी अगर आप ढंग से बनाओगे। ये देखो कट नहीं हो रहा तो वहाँ से फिर से इंक्रीज करना पड़ेगा थोड़ा सा, कोई बात नहीं। अब इसको नीचे की तरफ देखें, नीचे भी नहीं कट हो रहा, थोड़ा सा और बढ़ाना पड़ेगा। तो दोबारा चलते हैं यहाँ पे और यहाँ से फिर ड्रॉ करते हैं अपनी आर्क। कर दिया आगे एक्सटेंड, ऐसे ही यहाँ से भी आर्क एक्सटेंड कर दी। अब ये देखो दोनों पॉइंट्स हमारे पास आ गए। अब दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देते हैं। ये दोनों पॉइंट हमने ज्वाइन कर दी। तो यहाँ पे ये जो पॉइंट आया, ये हमारा पॉइंट क्या बना, एम। तो इसको नेम क्या देंगे, एम। ऐसे ही कर रहे हैं, इसको ओ नेम दे रहे हैं, ठीक है। बट ये लाइन और थोड़ा आगे जानी चाहिए, क्योंकि लाइन कहाँ पे कट करनी है, रेड वाले सर्कल पे कहीं ना कहीं कट करनी है, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ, इस लाइन को आगे एक्सटेंड करते हैं, या फिर नहीं भी करना है तो आप यहीं पे छोड़ सकते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइनें होंगी तो कंफ्यूजन हो जाएगा। अब क्या करना है, एम सेंटर लेना है आपको। तो एम सेंटर हो गया हमारा, और रेडियस कितनी लेनी है, ओ के जितनी रेडियस लेनी है, एम ओ हो गया, यहाँ पे फिक्स किया। अब ड्रॉ कर दो एक सर्कल। देखो आप पी पॉइंट से पास हुआ सर्कल, तो it means हमारी कंस्ट्रक्शन ठीक है, हो गया कट। अब ये कौन कौन से पॉइंट बने, this is Q point, this is R point. इनको ज्वाइन कर देना है। पी से क्यू को ज्वाइन किया, P से Q को ज्वाइन किया बिल्कुल स्ट्रेट लाइन के साथ, ये पी क्यू हो गया। ऐसे ही P से R को ज्वाइन किया बिल्कुल स्ट्रेट लाइन के साथ, तो हमारी टेंजेंट कौन सी बनी, P Q and P R. इनको अगर मेजर करें तो हमारी लेंथ आएगी अप्रोक्सीमेटली हमारे पास फोर पॉइंट फोर सेवन। ठीक है, फिर बोला है एक्चुअल कैलकुलेशन से भी आपको मेजर करनी है। एक तो एक्चुअल से तो हम कर लेंगे, एक्चुअल से तो कैसे आएगी, आपको स्केल रखना है यहाँ पे और यहाँ पे मेजर कर देना है। देखो फोर पॉइंट मेरी आई है फोर पॉइंट सिक्स, नहीं फोर पॉइंट फाइव आ रही है मेरी अप्रॉक्स। ठीक है, तो यहाँ से मेरे पास आई फोर पॉइंट फाइव और एक्चुअल से हमें बतानी है फोर पॉइंट फाइव हो गई, ये तो हो गई एक्चुअल से। दूसरा हम कहाँ से मेजर कर सकते हैं, दूसरा आपको पता है कि हम यहाँ पे ये जो हमारी Q से O है इसको ज्वाइन करेंगे तो ये नाइन्टी एंगल बनता है। Q O radius आपको पता है, O P radius पता है सेकंड सर्कल की, ये तो है फोर और ये है सिक्स, तो हमारी P Q आ जाएगी पाइथागोरस थ्योरम से। वहां से आपको फाइंड करके एक्चुअल कैलकुलेशन से मैच करना है कि सही आता है कि नहीं आता है। तो अब स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे जो स्टेप्स बने, स्टेप्स एंड जस्टिफिकेशन, वो बिल्कुल एग्जैक्ट सेम है, वो आपको खुद करने हैं। ठीक है, जैसे हमने ऊपर क्वेश्चन में लिखे हैं, आपने जैसे जैसे ड्रॉ किया वैसे वैसे करना है, जस्टिफिकेशन आप खुद लिख सकते हो। अब आ जाते हैं चेकिंग की बात। चेकिंग में हमें पाइथागोरस थ्योरम का यूज करना है। ठीक है, बाय पाइथागोरस थ्योरम। तो पाइथागोरस थ्योरम हमारी क्या कहती है, P O square equals to P Q square plus Q O Q square, यही आया। This is six, P Q हमें नहीं पता, this is four square. तो यहाँ से पी क्यू हमारे पास क्या आएगा, square root of thirty six minus sixteen, that is square root of twenty, square of root of twenty यानी कि टू अंडर रूट फाइव, यानी कि रूट फाइव होता है two point two three six, तो अप्रॉक्स आया four point four seven centimetre. ये तो आ गया पी क्यू यहाँ से बाय एक्चुअल मेजरमेंट हमारे पास आया by actual measurement P Q equals to मेरा है approximate four point five centimetre. तो देखो बिल्कुल नियर बाय है, तो it means हमारा क्वेश्चन ठीक है। एक रफली सी फिगर आप यहाँ भी बना सकते हो। ऐसे था हमारे पास, एक इधर से हमने लाइन ली थी, इससे एक सर्कल आ रहा था, वो इस तरह से था कुछ, ठीक है, ये ओ क्यू आर पी, तो बस आपको ऐसे दिखाना है ताकि फिगर में ट्रायंगल पता चल जाए। बस ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। यहाँ पे अच्छे से करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, एक क्वेश्चन फॉर श्योर आएगा। स्टेप्स और जस्टिफिकेशन लिखने हैं खुद से, ट्राई ज़रूर करना है खुद से लिखने के लिए, क्योंकि कई बार हमें ऐसे लगता है कि हम लिख लेंगे बट खुद से लिखने लगते हैं तो नहीं होता है, तो इसलिए मैंने आपके लिए छोड़ा है, ये आपको खुद से करना है। Now question number three onwards we will do in the next class.